हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को jai gurudev जी द्वारा लिखी गई भविष्यवाणी के बारे में बताएंगे, जो कि एक पत्रिका में छापी गई थी आज से बहुत साल पहले। आप लोगों की स्क्रीन पर वो पत्रिका के पृष्ठ की फोटो भी आ रही है। वे आप लोगों को सन भी हमने लिखकर बताया कि ये पत्रिका किस सन में लिखी गई थी। दोस्तों आज से बहुत समय पहले ये भविष्यवाणी लिखी गई थी, जो कि आधी अपने कहें तो फिफ्टी परसेंट सच हो चुकी है। वे फिफ्टी परसेंट आने वाले समय में ये भविष्यवाणी सच होती आप लोगों को दिख जाएंगी। तो इस वीडियो में पूरा इस भविष्यवाणी के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को अंत तक बने रहिए। सो हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है खुशदीप और आप देख रहे हैं KSFACT channel. दरअसल दोस्तों इसमें jai gurudev जी पहले कहते हैं कि सत्संग की यह लहर जो छोटी नाली के रूप में दिख रही है, कभी नाले, नहर, नदी का रूप धारण करके समुद्र का रूप धारण कर लेगी। यह बात को ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं, आप लोग समझ ही गए होंगे। अगली भविष्यवाणी में लिखा हुआ है, सत्संग की जो धारा वह चली है वह गांव, शहरों, प्रांतों में होती हुई पूरे देश में फैल जाएगी और बाद में पूरे विश्व में फैल जाएगी। इसके बाद इसे कोई भी रोक नहीं सकता। इसके बाद सन लिखा हुआ है कोई के बाद देश और दुनिया में हलचल मचेगी, चारों तरफ आग लगेगी। जो लोग धर्म पर चलेंगे वो जलेंगे तो नहीं, लेकिन आँच सहनी पड़ेगी। अगली भविष्यवाणी में लिखा हुआ है, भविष्य में एक समय ऐसा भी आएगा जब मैं ऐसी जगह चला जाऊंगा जहां तुम जहां तुम चाहकर भी नहीं आ सकोगे। दोस्तों आपको ये भविष्यवाणी फिर से पढ़कर सुनाना चाहूँगा। भविष्य में एक समय ऐसा भी आएगा जब मैं ऐसी जगह चला जाऊंगा जहां तुम चाहकर भी नहीं आ पाओगे। दोस्तों बहुत गहरा राज है इस भविष्यवाणी में, आज के समय में आप लोग देखो तो। सरकार को चाहिए कि सिनेमा के द्वारा धन एकत्रित करने की ओर ध्यान न देकर जनता के चरित्र उठाने और सुधारने की कोशिश करे। अगर ये शर, अगर यह सरकार नहीं तो आगे आने वाली सरकार तो सिनेमा बंद कर ही देगी। यहाँ बुरे चीज़ें जो सिनेमा में दिखाई देती हैं उनको अच्छी चीज़ों से बदल देगी। अगली भविष्यवाणी में लिखा हुआ है, समष्टि रूप में समष्टि रूप से एक बहुत बड़ा विद्रोह होगा और वो यहाँ तक होगा कि बहुत से मुल्क ख़त्म होंगे, जैसे थे हैं ही नहीं, जैसे वो कभी होते ही नहीं। यह क्यों होगा? यह कोई मालिक का राज होता है। भविष्य में अगली भविष्यवाणी में लिखा हुआ है, भविष्य में शासन महापुरुषों का होगा, जो उनकी आज्ञा में रहेंगे वही शासन करेंगे, कानून महान आत्माओं के बनाए होंगे। अगली भविष्यवाणी में दोस्तों लिखा हुआ है, जितने भी बम लोगों ने बनाए हैं वह सभी छोड़े जाएंगे और करोड़ों लोग बे, बेमौत मारे जाएंगे। प्रति प्रकृति का कोप अलग होगा, प्रकृति का कोप अलग होगा, लाशों को उठाने वाले नहीं मिलेंगे। वही लोग बचेंगे जो शाकाहारी, मद्यपान रहित और धार्मिक व्यक्ति होंगे। अगली भविष्यवाणी में लिखा हुआ है, जो समाचार पत्र अखबारों के लोग नैतिकता उठाने में समर्थन नहीं करते, एक दूसरे की निंदा करते, लताड़ते हैं, लड़ते हैं और दुर्भाग्यवानों का प्रचार करते हैं, झूठे लेखों से एक दूसरे को भड़काते हैं, ऐसे नैतिक पतन करने वाले सभी समाचार पत्र आगे चलकर बंद हो जाएंगे। अगली भविष्यवाणी में लिखा है, भारत के ऊपर किसा का शासन, किसी का शासन नहीं रहेगा। भारत अखंड राज्य होगा। विश्व के सभी देश नहीं, विश्व भर पर भारत का राज्य रहेगा और संपूर्ण विश्व का प्रधान इसी कृष्ण और राम की भूमि भारत में बनेगा। अगली भविष्यवाणी में लिखा हुआ है, विश्व में धार्मिक संस्थाएं जो राम नाम से दूर करती हैं, वह पैसा लूटती हैं, वह समाप्त हो जाएंगी। और जो हिंदुओं हिंदुओं को लड़ाती है या किसी और धर्म से लड़ाती हैं, वह लोग भी धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगे। आपस में लड़ लड़ कर बुराई का अंत होता चला जाएगा। भारतवर्ष से उठने वाले वह चमत्कारी व्यक्ति का प्रकाश इस तरह से होगा कि धीरे धीरे सारा संसार उनके छत्र छाया में आता चला जाएगा। वह बुरे लोगों को तो सजा मिलनी ही है, परंतु उनके अंदर से बुराई भी खत्म होकर धीरे धीरे सारे संसार के व्यक्ति अच्छे बनते चले जाएंगे। या आपने इस बात को यूँ भी कह सकते हैं कि इस पृथ्वी पर अच्छे लोग बढ़ते चले जाएंगे। आगे आने वाला युग के समय बहुत ही ज़्यादा भयानक होने वाला है। कलयुग के अंत में इतने ज़्यादा पाप बढ़ जाएगा कि आम मनुष्य सोच भी नहीं सकता। उस समय ऐसा कोई भी पाप नहीं होगा जो आप सोच सकते हो वह पृथ्वी पर घटित ना हो रहा हो। आपके सोचने से पहले ही वो पाप हो चुका होगा। परंतु उस पाप के सामने व्यक्ति हो सकता है कि एक बार झुक जाए, उससे डर जाए, परंतु सत्य को जिस तरह से कभी पराजित नहीं किया जा सकता, उसी तरह धर्म पर चलने वाले व्यक्तियों को भी पराजित नहीं किया जा सकेगा। एक बार हमें लग सकता है कि बादलों ने सूरज को ढक लिया, परंतु उसके बाद सूरज इस तरह प्रकाशमय होकर सभी के सामने आएगा कि देखने वाले की आंखें दंग रह जाएंगी। शुरू शुरू में हमें लग सकता है कि लोग उस देवीय व्यक्ति, उस अवतारी व्यक्ति का साथ ना देकर बुराइयों का साथ देने लग जाएं। हो सकता है उस पर बहुत सारे लांछन भी लगाए जाएं, वह उस पर बहुत सारे झूठे आरोप लगा दिए जाएं, जैसा कि भूतकाल में भी होता आया है दोस्तों। परंतु आने वाले समय में आप सभी लोग देखोगे कि जैसे जैसे समय बीतेगा वह कलयुग के पापों का घड़ा भरता चला जाएगा। वह कलयुग के अंत में आकर वह चमत्कारी व्यक्ति इस तरह से अपना प्रभाव दिखाएगा कि जो व्यक्ति उसकी शरण में रहेंगे वही बच पाएंगे, अन्यथा सभी काल का ग्रास बनते चले जाएंगे। तो दोस्तों, इस तरह की भविष्यवाणियाँ श्री जय गुरुदेव जी द्वारा करी गई थी, जो कि हमने आप लोगों को पत्रिका की फ़ोटो दिखाकर आपको बताया कि ये ये भविष्यवाणियाँ उनकी करी गई हैं। इसमें से अगर अपने कहें तो बहुत सारी भविष्यवाणियाँ फिफ्टी परसेंट सच हो चुकी हैं, वह बाकी भविष्यवाणी आने वाले समय में आप लोगों के सामने सच होती नजर आएंगी। तो दोस्तों, मेरा प्रश्न यह है आप लोगों से कि आपको क्या लगता है कि इनकी पहले वाली भविष्यवाणियाँ तो सच हो गई, परंतु जो आने वाले समय के लिए जो भविष्यवाणियाँ करी हैं इन्होंने, क्या आपको क्या लगता है कि क्या वो भविष्यवाणियाँ सच हो पाएंगी?
या वो भविष्यवाणियाँ अधूरी ही रह जाएंगी? आप इसका जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, या आपका मत क्या वो भी आप हमें लोगों को बता सकते हैं। दोस्तों आने वाली वीडियोज़ में हम आपके लिए और भी बहुत ही अच्छी अच्छी वह इस तरह की भविष्यवाणियाँ लेकर आते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि आप लोग किसी भी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। अभी वीडियो पर बने रहे, आप लोगों के लिए एक और छोटी सी जानकारी है दोस्तों हमारे पास। अगर आप लोग एक यूट्यूब क्रिएटर या Instagram आप लोग यूज करते हैं या आप इंस्टा सर्विसेज यूट्यूब सर्विसेज खरीदना चाहते हैं, अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं हो रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, वह हमारे Instagram का भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर कॉन्टैक्ट करके आप ये सभी सर्विसेज अच्छे दामों पर खरीद सकते हैं। दोस्तों हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड वो वेबसाइट है, वह मोनेटाइजेशन गारंटी ली जाती है। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी और भविष्यवाणी पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो आप लोग किस पर चाहते हैं ये आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आपको उसी टॉपिक पर वीडियो मिल जाएगी, भविष्यवाणी पर भी वीडियो आती रहेगी। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए और किस चीज़ के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं। सभी सोशल मीडिया हैंडल के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, मेरे Instagram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन चेक करके आप उस साइट पर भी पहुंच सकते हैं जहां से आप सोशल मीडिया सर्विसेज खरीद सकते हैं, वे अपने Instagram और अपने यूट्यूब चैनल को प्रमोट करवा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतने, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रब रखा, जय हिंद, वंदे मातरम। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, मास्क लगा के रखिए। जय हिंद दोस्तों।